ओम शांति। आज 23 मार्च 2022 है और आज प्यारे बाबा ने हम बच्चों को हमारे कर्मों पर अटेंशन दिलवाया है कि कोई भी कर्म विकर्म न बने, इसके लिए हमें बाबा से राय लेनी है, बाबा की श्रीमत पर चलना है और विकारों के फंदे में नहीं फंसना है। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया, न्यारेपन की अवस्था द्वारा पास विद ऑनर का सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाले अशरीरी भव। हम बच्चों का इस पढ़ाई में लक्ष्य है कि हम सभी पास विद ऑनर हों। केवल पास ही नहीं, लेकिन पास विद ऑनर का मतलब है कि कोई भी विकर्म की सज़ा हमें धर्मराजपुरी में न खानी पड़े, इसी शरीर में रहते हुए कर्मातीत अवस्था को पाकर अपने सभी हिसाब किताब चुकतू करना। इसके लिए आवश्यक है मन का मौन और मुख का मौन। मन की आवाज़ से परे और मुख की आवाज़ से परे शांतमय स्थिति में स्वयं को टिकाना। मन की आवाज़ अर्थात जब हमारा मन देह अभिमान में आकर किसी न किसी विकार के वशीभूत होता है, तब मन में आवाज़ और मन में हलचल होती है। चाहे काम का विकार हो, क्रोध हो या कोई भी प्रकार का अंश हो विकार का, वो मन को हलचल में ले आता है। तो जब मन पवित्र बन जाता है, मन शांत हो जाता है। और मुख का आवाज़ यानी इस दुनिया की अट्रैक्शन, इस दुनिया में जो हम आवाज़ में आ जाते हैं, इस दुनिया के बातों में आ जाते हैं, उन सब से परे अपनी मूल स्थिति और अपना मूल धाम, उस स्मृति में रहें। तो बाबा ने कहा, ऐसी आत्माएं जो सदा इस शांति में मर्ज्ड रहती हैं, अपने स्वरूप में, अपने मूल स्वरूप में, अपने घर में, बाबा के सामने, तो वो इस शरीर से भी न्यारी हो सकती हैं। हम अपनी दादियों को देखते हैं कि किस प्रकार चाहे शरीर का कोई भी हिसाब किताब आया, लेकिन शरीर से मानो डिटैच होकर शरीर के साथ जो कुछ भी होता रहा वो उसे देखते रहे, लेकिन अपनी अवस्था को ऊंचा बनाते रहे। तो इस प्रकार शरीर से न्यारा होना आसान हो जाता है।
शरीर से जो कुछ भी हम करते हैं, जो कुछ भी शरीर के साथ होता है, उससे आत्मा को दुख की अनुभूति नहीं होती। तो आज हम विशेष ये अभ्यास करें कि अपने मन को और अपने मुख को भी आवाज़ से परे शांतमय स्थिति में अपने असली स्वरूप बाबा के सामने मूल वतन में रहने का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करें। ओम शांति।